वीडियो में हम बात करने वाले हैं gram panchayat, जैसे कि आप सभी ने नाम सुना होगा। तो इससे पहले चूँकि इसमें काफ़ी सारे पदों पर रिक्रूटमेंट निकाली गई थी, लेकिन क्या हुआ कि अभी कुछ पदों पे पूरी तरह से भर्ती नहीं हो पाई थी, तो इन्होंने फिर से कुछ पदों पे जो है, जो पद खाली रह गए हैं उसमें इन्होंने आवेदन जारी किया है। तो अगर आप एलिजिबल हैं, आपने टेंथ पास किया है, 18 साल की आयु अगर आपकी पूर्ण है, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ठीक है, selection process क्या होगा समझते हैं चीज़ को। तो दोस्तों आप ये जो फॉर्म है इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। ठीक है, तो करना कुछ ऐसा है कि इस फॉर्म को फिल कैसे करना है। देखिए, आवेदित gram panchayat विकास खंड जनपद, जहाँ के भी आपके आवेदित gram panchayat है वो फिल होगी, फिर विकास खंड और जनपद पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आप अपनी फ़ोटो लगाएंगे। ओके, फिर इस कॉलम में अपना नाम डालेंगे, जो भी आपका नाम है, लाइक राम, पिता का नाम फिर पड़ेगा। ठीक है, जो भी आपके फादर्स नेम है वो यहाँ पे पड़ेगा। फिर माता का नाम यहाँ पे आप डालेंगे। अपनी जो जन्म तिथि है इसको लेकर हमेशा डाउट होता है, तो सुनिए, कभी-कभी आधार में गलत होता है, तो जो आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट पे अंकित है डेट ऑफ बर्थ, उसको ही यहाँ पे फिल करिएगा। ठीक है, उससे क्या होगा कि अगर आपका आधार में गलत भी है तो उसके थ्रू वो रेफरेंस में ले लिया जाएगा। फिर दोस्तों अगली बात करें तो यहाँ पे देखिए आयु से संबंधित यहाँ पे देखिए क्या पड़ेगा। देखिए, एक तो आपको हाई स्कूल के अकॉर्डिंग जो है जन्म तिथि अपनी डालनी है। उसके बाद जो आयु है 1 जुलाई 2021, ठीक है, इससे पहले आपकी पूर्ण हो जानी चाहिए। ऐसा ना हो कि इस दिन आप फॉर्म फिल कर रहे हो और आप 18 साल के हो, नहीं, इससे पहले ही हो जानी चाहिए। तो यहाँ पे आप वर्ष डालेंगे, यहाँ महीने मंथ पड़ेगा, किस मंथ में, और दिन पड़ेगा इसके आगे फिर। ठीक है, आगे देखते हैं, फिर लिंग है तो पुरुष या फिर जो भी आपका सेक्स है वो आप इसमें डाल सकते हैं। फिर किस जाति श्रेणी की बात करेंगे, कैटेगरी की बात करेंगे तो अनुसूचित जनजाति, ठीक है, सामान्य, पिछड़ा, ठीक है, ये सारी जो भी आपके जन, जो आपका कास्ट है वो यहाँ पे फिल हो जाएगा। इस इसके आगे ये फॉर्म जाके सबमिट होगा आपकी पंचायत में। ठीक है, और आगे बात करें तो स्थायी पता, जहाँ जो आपका परमानेंट एड्रेस है आधार के अकॉर्डिंग वो इसमें डाल दीजिएगा। ठीक है, मोबाइल नंबर यहाँ पे पड़ेगा आपका, व्यवहार पता, पत्र व्यवहार पता, ठीक है। फिर नीचे आएंगे, यहाँ पे high school inter, high school inter का पूरा आपको डिटेल देना है, किस बोर्ड से हैं, यूपी बोर्ड से हैं तो यहाँ यूपी बोर्ड डालेंगे, जिस भी बोर्ड से हैं, ठीक है, वो यहाँ पे डालेंगे। फिर क्या-क्या विषय रहे हैं आपके यूपी बोर्ड में और इंटरमीडिएट में वो। फिर पूर्णांक का मतलब ये होगा कि टोटल, जैसे कि आपका हाई स्कूल का 700 नंबर का होता है तो यहाँ पे ये टोटल पड़ेगा, और आपने 700 में कितने प्राप्त किए, 400 जो भी, वो यहाँ पे पड़ेगा।
फिर श्रेणी कौन सी मिली है, फर्स्ट क्लास से पास हुए हैं कि सेकंड क्लास से, वो यहाँ पड़ेगी। परसेंटेज क्या है आपका, वो यहाँ पड़ेगा। सेम इसी तरह इंटरमीडिएट का भी पड़ेगा। आई होप कि आपको बात समझ में आ, आ गई होगी। फिर नीचे कार्य का अनुभव, अगर आपके पास अनुभव है तो उसको आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी फिल करने में। फिर कोविड नाइन्टीन से मृत व्यक्ति के वारिसन के रूप में आवेदित किया जा रहा है। देखिए कोविड नाइन्टीन से अगर पीड़ित मतलब कोई मृत्यु हुई है तो अगर उसके द्वारा आवेदित किया जा रहा है तो हाँ या नहीं वो आपको जवाब देना है। फिर मृत का नाम, ठीक है, ये जो भी संबंध है ये ये डालना है, देख लीजिएगा, ये पता करना है इसको कि ये फिल होगा कि नहीं। अगर ऐसा कुछ है तो फिल होगा, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर नीचे घोषणा पत्र है, ठीक है, कि आपने जो भी इन्फॉर्मेशन दी है वो सही है कि नहीं। अगर सही नहीं होगी तो आपका जो है ये निरस्त कर दिया जाएगा। फिर आपके यहाँ पे हस्ताक्ष हस्ताक्षर होंगे, जो भी आपका हस्ताक्षर वो अपना हस्ताक्षर करेंगे, और यहाँ पे मत करिएगा, ठीक है, यहाँ पे नहीं होंगे, यहाँ पे जो प्राप्त करेगा वो अपने हस्ताक्षर करेगा, ठीक है। तो ये सारी डिटेल है इसकी। तो अगर आप 18 साल प्लस हैं तो प्लीज़ इसको फिल कर दीजिए। सैलरी की बात करें तो सैलरी तो खैर हाई स्कूल के अकॉर्डिंग इसमें छः हज़ार रुपये मिलेगी आपको, ठीक है, उस पात्रता के हिसाब से छः हज़ार रुपये मिलेगी। तो अगर आपके लिए इजी है अपने ही उसमें काम करना तो आप प्लीज़ इसको फिल कर सकते हैं। डाटा एंट्री ऑपरेटर जो भी, इसमें आपको अलग अलग काम मिलेगा, ठीक है। तो बहुत अच्छी पोस्ट है ये, और कोई भी क्वेरी हो सकती है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो मिले, आई होप कि आपको बात समझ में आ गई हो तो प्लीज़ इस फॉर्म को ज़रूर फिल कर दीजिएगा अगर आप एलिजिबल हैं तो।